ओम नमः शिवाय। जय श्री रामचंद्र। आप सभी को दीपावली के पर्व की अनेक अनेक शुभकामनाएँ। आज मैं आपको बताऊंगा दीपावली ध्यान की विधि, किस प्रकार आप दीपावली का उत्सव दिया और ध्यान से कर सकते हैं। उससे पहले एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न का मैं उत्तर दूंगा। मुझसे किसी ने पूछा था कि क्या दीपावली श्री रामचंद्र के जीवन से पहले भी मनाई जाती थी? तो उत्तर है हाँ। इसको भी आपको एक्सप्लेन करूंगा और आज दो ध्यान की विधियां आपको बताऊंगा और आज का आपका आहार कैसा हो इस पर भी बात करूंगा। और अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो जय श्री राम आज आप इस कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए। और आज दीपावली के दिन किया जाने वाला एक महत्वपूर्ण ध्यान है जिसे आप बिना किसी एफर्ट के, जो बिगिनर्स हैं, जिसने कभी मेडिटेशन नहीं की है, उसका ध्यान बहुत ही सहजता से आज लग जाएगा। आज रात का समय है लगभग 11 बजे से लेकर रात्रि के 2 बजे तक का समय, जब बाहर की दुनिया दिए, बत्तियां और पटाखों में डूबी होगी, खोई होगी, तब आप ध्यान में डूबे होंगे, तब आप ध्यान की ऊंचाइयां चढ़ रहे होंगे। तो पहले तो आप ये समझ लें कि कैसे और क्यों भगवान श्री राम के जीवन से पहले भी दिवाली की एग्जिस्टेंस थी, क्योंकि यह एक बहुत ही अद्भुत ज्योग्राफिकल घटना भी है। उसी के कारण ये एक सांकेतिक भी है, शुभ संकेत भी है कि भगवान श्री राम जब अयोध्या लौटे तो हमने दिवाली का उत्सव मनाया, क्योंकि एक घोर अंधकार को चीर कर प्रकाश की जब किरण आई तो बहुत मीनिंगफुल लगता है उस दिन उत्सव को मनाना। ऐसे ही जब भगवान श्री राम विजय प्राप्त करके जब वापस आए अयोध्या में, तो उसी तरह से यह उत्सव मनाया गया। ठीक उसी, उसी बात का प्रतीक है जैसे अमावस्या में हम ध्यान का अनुष्ठान करते हैं। जैसे बाहर तो घोर अंधकार है, लेकिन हमने वो बाहर का नकली दिया जलाकर ही थोड़ी देर के लिए प्रकाश नहीं करना। आपने तो ध्यान का दिया जलाकर जो परमानेंट लाइट है ना, उसको आपने जागृत करना है। और धीरे-धीरे यह शक्ति आपको इतना सुगम और सहज बना देगी कि बाहर का कोई कष्ट आपको छू नहीं पाएगा। तो आपने कैसे करना है इस ध्यान की विधि को? किसी भी अंधकार वाले कमरे में बैठ जाएं। अगर अंधेरा ना हो सहज रूप से, तो जहाँ-जहाँ से रोशनी आती है उस जगह को ढक दें। शायद कोई कपड़ा चिपकाना पड़ जाए, कोई कागज़ चिपकाना पड़ जाए। घोर अंधकार में लंबी से लंबी तेजी से आप श्वास लीजिए लगभग पाँच मिनट। और उसके बाद दोनों आँखों को खोल दीजिए। लंबी और गहरी श्वास लेनी है आँखें खोलकर, फिर आँखें खोल दीजिए। और जो उस कमरे का सबसे अंधकारमय कोना है उस पर आपने आँखें खोलकर देखना है, सिर्फ देखना है और कुछ नहीं करना। अपनी श्वास पर भी ध्यान नहीं लगाना, पूरी दुनिया को भूल जाना है, इस कमरे को भी भूल जाना है और इस कमरे में मैं बैठा हूँ इसको भी भूल जाना है। इस तरह से आप अंधकार में अमावस्या का, आज दीपावली का ध्यान लगा पाएंगे और उस समय जो शक्ति होगी आप उसको महसूस करेंगे। अपना अनुभव दोबारा आकर इसी वीडियो के कमेंट में लिखना ना भूलें। उसके दो लाभ होंगे, एक तो मुझे पता चलेगा कि आप कहाँ खड़े हैं, आपने कितना कुछ काम किया। दूसरा, हो सकता है शायद किसी को मोटिवेशन भी मिल जाए आपके करने से, आपके कुछ आपके फीडबैक पढ़ने से। एक जो व्यक्ति जिसको शून्य अनुभव है जीवन में ध्यान का, हो सकता है उसकी एंट्री का मार्ग भी आप प्रशस्त कर दें। तो आप शर्माएं नहीं इस बात से अपना अनुभव शेयर करने के लिए। विधि एक बार दोबारा बता देता हूँ आपको, बहुत आसान है। कमरे की बत्तियाँ बुझा दें और अपनी सुविधा बना लें। अगर आपको सर्दी लग रही है तो कपड़ा ओढ़ लें, नहीं तो गर्मी का उपाय करें। प्रकाश ना आने दे, बस आंखें खोल कर भी कहीं भी कुछ भी दिखाई नहीं देता ऐसी व्यवस्था करें। और तेजी से लंबी गहरी श्वास लेनी है लगभग पाँच मिनट, और उसके बाद दोनों आंखों को खोलकर सबसे अंधकारमय स्थान पर दोनों आंखों से ध्यान को केंद्रित करना है। जितना आप देख सके, पलकें झपकती रहें, जितना आप स्थिर बैठ सके। लगभग 20 से 25 मिनट का समय एक एवरेज टाइम माना जाता है जिसमें आप इस ध्यान की क्रिया को आत्मसात कर सकते हैं और बहुत ही आप शक्ति को महसूस कर सकते हैं। दूसरे ध्यान की क्रिया है, वो क्रिया है त्राटक क्रिया। त्राटक क्रिया एक बहुत ही पॉपुलर, बहुत ही फेमस क्रिया है, आपने सुनी होगी। उसमें हम गाय के घी का प्रयोग करते हैं। देसी गाय का घी मिल जाए तो मज़ा ही आ जाए। तो गाय का घी आपने प्रयोग करना है, दिया बनाना है, बत्ती लगानी है, उसको जला देना है। अपनी आंखों के लेवल के बराबर दिए को रखना है सामने, ज़्यादा ऊंचा नहीं रखना, उससे सिर में दर्द होगा, आंखें चकराएंगी। नीचे नहीं रखना थोड़ा सा भी, क्योंकि उससे फिर नींद आएगी। आंखों के बिल्कुल बराबर, लगभग तीन से साढ़े तीन फुट की दूरी पर, कोई प्रकाश ना हो उस कमरे में भी, उस ध्यान के समय में भी। और इस बात को भी श्योर करें कोई हवा का झोंका भी ना आता हो, दिए की लौ हिले नहीं, बिल्कुल स्थिर हो जाए। उसी लौ को देखते रहें एक टक्की लगाकर। आंखों की पलकें अब झपकानी नहीं है। बहुत ही कष्ट हो तो दो तीन सेकंड का एक छोटा सा ब्रेक ले लें, उसके दोबारा एक बार शुरू करें, एक टकी लगाकर उस लो को देखते रहें। आंखों से पानी बहेगा, ऐसे लगेगा कि आंसू बह रहे हैं। वो आंखें डिटॉक्स हो रही हैं आपकी, आंखों से सारी गंदगी पानी के रूप में बाहर निकल जाएगी। उस रात को आपको नींद बहुत अच्छी आएगी। यह पहला संकेत है कि आपकी त्राटक क्रिया ठीक हुई। आपको एक महीना, एक साल प्रतीक्षा नहीं करनी है पता लगाने के लिए कि मेरा ध्यान ठीक हुआ या गलत। उसी रात आपकी नींद, आपकी स्लीप क्वालिटी इंप्रूव हो जाएगी। इस तरह से आप ध्यान करें। यह भी क्रिया लगभग 20 से 25 मिनट होती है जब आप एक टकी लगाकर लो को देखते हैं और उसके बाद दोनों आंखों को बंद कर लें। फिर शवासन में आप थोड़ा विश्राम भी कर सकते हैं और दिए को आप फिर बाद में बुझा सकते हैं, शांत कर सकते हैं। इस तरह से दो ध्यान की क्रियाएं आप आज रात को लगभग 11 से लेकर 2 बजे तक अवश्य ही करें, क्योंकि हमारा उद्देश्य है दीपावली के उत्सव को दिए से ध्यान की ओर लेकर जाना। और आहार के बारे में भी अगर आप फलों का सेवन करें, जो मुझे अति प्रिय है किसी भी उत्सव के पर्व के समय, कोई भी पका हुआ खाना, तला हुआ, मिठाई, ये सब ना खाएं आप। ये बाकी दिन खा लीजिएगा और आज आप थोड़ी साधना के लिए तैयार हो जाएं, क्योंकि यह बहुत ही अद्भुत दिन है। एक साल और प्रतीक्षा करनी पड़ेगी इसके लिए। और हम मिठाइयाँ इतनी क्यों खाते हैं, इस इस साइकोलॉजी को भी, मनोविज्ञान को भी आप समझ लें। हर समाज की जो दशा है उसके उत्सव सही रूप से उसको प्रतिस्थापित करते हैं, प्रतिलक्षित करते हैं। कैसे? अगर कोई समाज गरीब है तो उसके उत्सव में तरह-तरह के व्यंजन बनेंगे, नए कपड़े पहने जाएंगे, है ना, सजावट होगी, क्योंकि आमतौर पर हम वैसा नहीं करते। कोई समाज अगर समृद्ध है तो उनके उत्सव में उपवास किया जाता है, साधारण कपड़े पहने जाते हैं, है ना। जैसे पर्युषण के दिनों में जैनी समाज में वो लोग उपवास करते हैं, क्योंकि जैन संप्रदाय एक समृद्ध संप्रदाय संप्रदाय है, तो उनके उत्सव मनाने के लिए वो उपवास करते हैं। हमारा उत्सव और भी ज़्यादा खाने पीने से शुरू होता है, क्योंकि शायद थोड़ा अभाव किसी चीज़ का खलता है हमें। शायद आज सब कुछ आपके घर में है लेकिन मानसिक रूप से वो खलता है। तो इस बात की चिंता ना करें कि दिवाली की मिठाई कब खाएंगे, वो आप कल खा लेना। और आज आप फलों का सेवन करें, जूस पिएं, नारियल पानी का सेवन करें और अपना अनुभव यहाँ दोबारा बताने के लिए अवश्य आएँ। और इस कमेंट में आज जय श्री राम अवश्य लिखें। आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद। ओम नमः शिवाय।